माइना स्वयम रोजगार बोधिश्य संस्तान नाखपुर के और से नाखपुर शहर के डिप्टी सिग्नल परिसर में 36 गड़ी सांस्क्रूतिक मंड़ी का आईजिन क्या क्या है इस मंड़ी में मंड़ी के साथी मेले का भी आईजन क्या क्या है जहां मनुरंचन के सभी विवस्ता की गई है 36 गड़ी समाज में मंड़ी महत्व होता है मंड़ी द्वारा वे लोग अपनी संस्कृति दर्शाते हैं इस मंड़ाई का शुभारम गुर्वार को मांटिवरों के हस्ती क्या गया हम बच्चे लोग खा रहे हैं इसलिए मंड़ा के मादश से हमाना का पहुचा जिन्दा रखते हैं उसके बाद में तक पहुशती है, तो उसका भेनी फिट भी हमको मिलता है। जैसा भी हमारा सितला माता मंदीर है। उसितला माता मंदीर ये 36 गड़ी मंड़ई समरो के ही वज़े से आज इतना विशाल रूप लिया है और इतना विशाल काम हुआ उसमें बस्ती वालों का भी योगदान है, मंडई समीते का योगदान है, पुरे जो हमारे समाज के लोग है उनका सब का योगदान है और हमारा जो मंडई है विकत चवालीस साल से हो रहा है और इसमें काफी जो हमारे और जो आज इस दुनिया में निये सवर्गरास हो गए है उनका काफी योगदान है और उनका महेनत है जो आज मंडई इस मज़े मुकाब में है जैसा कि आप देख रहे यहां जो भव्य रूप से मंडई मनाया जाता है पहले हमारे भुजुर्गों ने एक छोटा रूप से चालू किया था जो आज बहुत ही बड़ा अस्वरूप में होता है पहले तो हो सिर्फ यहां पार नागपूर के अंदर में हमारे शत्तिजगली समाज में सिर्फ डिट्टी सिंगल में मंडई होता था लेकिन आज हमारे इस समाज के जो रोणों को देखते हुए आजु बाजु के परिसरवालों ने भी जो है मंडई का समारो चालू किया है और हम अपने इस मंडई समारो के माध्यम से हम यहां जो सांस्कृति कारेकरम रखते हैं उस सांस्कृति कारकरम के माध्यम से हम अपने चातीत गड़ी समाज का जो भी कल्चर है उसका प्रदर्शन करते हैं और समाज को उस बारे में बताते हैं कि हमारा कल्चर क्या है इसके बारे में हम सभी को बताते हैं यही हमारी एक मंड़ी का विशेष्टा है यही कहते हुए म यहां पर सभी आय हुए मंटई हुए मनड़ी हिप समारोह में आय हुए सभी को मंटई की हर्दीक सुपकामना देता हुँ धन्यवाद यह ज़्क थे कताईये मंटई जो है वह उजगवा बिरी किसक्रा से देख अ नवसकार गलंगों अ आप नवसकार मैं रोशन स्री किशन निर्मलकर सची उट सची जडि समात संस्कृत मंदी स्रो समिती ये यूव पीडिजी हमा सबसे बहले तुमाई हमारे माननवर जो है पूराने जो भूजर उनको मैं दन्नावत देना चाहता हूं जिन्होंने हमारी संस्कृती हमारी धरोवर को बचाये रखे पिछले 43 वर्सों से उनका सभी का अविवादन करता हूं हमारे जो मंदी समीते मंदी का का जो कारे करम है वो सभी भूजरोंने समाल के रखे है और अभी के यूव पीडि जो है वो मंदी के माध्यम से हम और बाकी बुजरों के यूव लोग है उनको बताना चाहते है कि हमारी संस्कृती क्या है हमारी पैशान क्या है और मंदी के माध्यम से सभी आउक प्रेरना मिलता है यही बोल के पूस्वाद